दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का stock for money YouTube channel पर। बात करने जा रहा हूं दोस्तों केमिकल सेक्टर के कंपनी और कंपनी का नाम है IGPL IG petrochemicals limited. Company आज के दिन अपना क्वार्टर थ्री का रिजल्ट दिया है और रिजल्ट में एक बढ़िया प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहा है। पहले दोस्तों कंपनी के बिजनेस को हम देखेंगे, बिजनेस और प्रोडक्ट के ऊपर थोड़ा सा हम नज़र डालेंगे, इसके बाद कंपनी के और कुछ पैरामीटर को भी हम देखेंगे। ये देखिए serving 20 plus end user industry. जी हाँ दोस्तों, ये 20 इंडस्ट्री को ये सर्व करते हुए नजर आता है, 20 इंडस्ट्री इसके प्रोडक्ट को यूज करते हुए नजर आते हैं। पहला नंबर प्रोडक्ट है पैथलिक एनहाइड्राइट। कहाँ यूज होता है? प्लास्टिसाइजर, जो पीवीसी प्रोडक्ट बनाते हैं दोस्तों, बनता है, used in manufacturing of polyvinyl chloride products, shoes, wire and cables, pipes, hoses, boxes, containers, packaging films, medical and surgical equipments. आप देख पा रहे हैं वास्ट यूजेस है दोस्तों प्लास्टिसाइजर सेगमेंट में। नेक्स्ट है alkyd resin and paint segment में यूज होते हैं, आपको दिखेगा paints, dyes and insect repellents, urethane polyester polyols में you use होता है। अनसेचुरेटेड पॉलिस्टर रेजिन के हिसाब से यूज अब होता है, दिखेगा। Thermostat for manufacturing of fibre glass use जो बनाने में यूज होता है। Construction, marine and transportation industry वाले भी इसको यूज करते हैं। CPC, pigments, ink, photovoltaic cells, coatings में ये जो पैथलिक एनहाइड्राइड केमिकल है ये यूज होते हुए आपको दिखेगा। ये एक ही केमिकल का कितना यूजेस है आप यहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट है मालिक एसिड, क्या यूज होता है? इलास्टिक में यूज होता है, polyester resins, lubricating oil and additives में यूज होता है, personal care products, water treatment, detergent, insecticide and fungicides. इसका भी यूज आप यहाँ पर यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कितना जबरदस्त यूज है। बेंजोइक एसिड परफ्यूम में यूज होता है, dyes, topical medication, insect repellents, food preservative के हिसाब से भी बेंजोइक एसिड को यूज करते हुए आपको दिखेंगे। एडवांस प्लास्टिसाइजर जैसे जैसे कि incense sticks, perfumes, plastic packaging films, ये इस तमाम इंडस्ट्रीज में आपको यूज होते हुए दिखेंगे। जनरली इसके प्रोडक्ट की संख्या अगर देखेंगे दोस्तों, एक दो तीन चार, जनरली चार प्रोडक्ट में ये कंपनी डील करते हुए नजर आता है। और ये प्रोडक्ट का आप देख पा रहे हैं एक जबरदस्त यूजेस है, बहुत सारी इंडस्ट्री इनके प्रोडक्ट को यूज करते हुए नजर आ रहे हैं। नेक्स्ट मैं बात करूंगा कंपनी के रिजल्ट के ऊपर, तो सीधे हम रिजल्ट के ऊपर चलेंगे। देखिए क्वार्टर थ्री एफ वाई दो हज़ार बाईस, क्वार्टर टू एफ वाई दो हज़ार बाईस, टोटल इनकम में सात दशमलव पाँच सात परसेंट की बढ़त है।
नेट प्रॉफिट में देखिए चौदह दशमलव तीन दो परसेंट की बढ़त यहाँ पर आ गया है। ईपीएस में भी चौदह दशमलव तीन शून्य परसेंट की बढ़त है। क्यू एन क्यू बेसिस पे अगर हम रिजल्ट को कंपेयर करेंगे दोस्तों, बढ़िया ग्रोथ यहाँ पर दिखाया है। यहाँ पर अगर टोटल इनकम देखिए थोड़ा सा इनलाइन नजर आ रहा है, बट यहाँ पर देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी यहाँ पर थोड़ा बहुत तो यहाँ पर ग्रोथ दिखाते हुए नजर आ रहा है। रिजल्ट को अगर हम वाई ऑन वाई बेसिस पे देखेंगे, ये देखिए क्वार्टर थ्री एफ वाई बाईस, क्वार्टर थ्री एफ वाई दो हज़ार इक्कीस, देखिए टोटल इनकम में इकसठ दशमलव तीन दो परसेंट की बढ़त है। नेट प्रॉफिट में देखिए अट्ठारह दशमलव दो एट परसेंट की बढ़त, ईपीएस में देखिए अट्ठारह दशमलव दो एट परसेंट की बढ़त। नेक्स्ट है दोस्तों नौ महीने का परफॉर्मेंस। फाइनेंशियल ईयर 2021 के आफ्टर नाइन मंथ्स टोटल इनकम कितना था, 701 करोड़। अब देखिए एफ वाई बाईस के नौ महीने के बाद टोटल इनकम कितना आया, एक हजार तीन सौ सत्तर करोड़, ninety five point three four percent की बढ़त यहाँ पर आ गया है। नेट प्रॉफिट में भी देखिए अट्ठासी करोड़ था, अब देखिए 190 करोड़ आया है, एक सौ सोलह दशमलव दो आठ परसेंट की बढ़त है। ईपीएस में भी एक सौ सोलह दशमलव दो छः की परसेंट की बढ़त है, अट्ठाईस रुपया से सिक्सटी वन रुपीस यहाँ पर जो है नौ महीने की परफॉर्मेंस में निकल के आ रहा है। नौ महीने की अगर कंपेयर करेंगे, कंपैरिजन करेंगे दोस्तों, कंपेयर करेंगे दोनों को, ये जबरदस्त ग्रोथ यहाँ पर नौ महीने परफॉर्मेंस की निकल के आता है। ये तो गया कंपनी का फाइनेंशियल परफॉर्मेंस। नेक्स्ट हम बात करेंगे कंपनी के रिलेटेड और कुछ पॉइंट के ऊपर। कंपनी देखिए इसका हम लेटेस्ट Return ऑन इक्विटी को देखेंगे बाईस दशमलव आठ आठ परसेंट निकल के आया है और इसका पाँच साल का एवरेज उन्नीस दशमलव छः सेवन सात परसेंट है। लेटेस्ट आप देखिए बढ़ते हुए आरओई आपको दिखेगा। लेटेस्ट आरओसी छब्बीस दशमलव नौ दो परसेंट है और इसकी हम बात करेंगे नेट प्रॉफिट मार्जिन इसमें क्या हो रहा है, देखिए सोलह दशमलव सात चार परसेंट यहाँ पर आते हुए आपको दिखेगा latest net profit margin. डेप्ट टू इक्विटी 0.2, ज़्यादा कुछ कर्जा तो यहाँ पर नजर नहीं आ, आ रहा है कंपनी का। इसका अगर हम शेयर प्राइस की सीएजीआर को देखेंगे कैसे ग्रो किया है, देखिए एक साल का 82.19% निकल के आता है। अगर मैं पाँच साल का बताऊं ये तेईस दशमलव दो चार परसेंट है। दस साल की अगर बात करेंगे ये 42.45% निकल के आता है। दोस्तों जबरदस्त Return अपने इन्वेस्टर को दिया है लंबे समय में। नेक्स्ट कंपनी देखिए 741 रुपीस में ट्रेड कर रहा है। आज भी, आज के दिन देखिए बहुत प्रेशर में था शेयर्स में और इसकी 52 वीक निकल के आता है एक हज़ार एक आठ रुपये, एक हज़ार अट्ठारह रुपया।
इसकी अगर हम बात करेंगे मार्केट कैप की, छोटा कंपनी है, दो हज़ार दो सौ चौरासी करोड़ मार्केट कैप वाली कंपनी है दोस्तों। अब देखिए कितने में मौजूद है, आठ मल्टीपल पी में ट्रेड कर रहा है सिर्फ दोस्तों, बहुत ही सस्ते वैल्यूएशन में उपलब्ध है ये कंपनी। नेक्स्ट देखिए Return प्रोफाइल तीन महीने का एक सौ अंठानवे पॉइंट एक सौ अंठावन पॉइंट नाइन फाइव परसेंट निकल के आता है। एक साल की बात करेंगे ये निकल के आता है सतहत्तर point six nine percent. Year to date देख पा रहे हैं आप six point nine nine percent की Return मिलते हुए आपको दिखेगा। तीन महीने से ज़्यादा कुछ यहाँ पर कंपनी परफॉर्म नहीं कर रहा है। यहाँ पर देखिए एक ही दायरे में घूमते हुए नजर आएगा। बाकी कंपनी का अगर हम बात करेंगे डिलीवरी परसेंटेज के ऊपर, देखिए पचास दशमलव तीन एक परसेंट की डिलीवरी यहाँ पर आज के दिन उठाया गया है। इसके पिछले दिन ट्रेडिंग सेशन में देखिए पचपन दशमलव आठ एक परसेंट का उठा माल उठाया गया था। एक महीने की एवरेज डिलीवरी 47.62% निकल के आता है। नेक्स्ट है नंबर्स, ईयर वाइज कैसे परफॉर्म कर रहा है इसको भी हम देख लेते हैं। देखिए 1123 करोड़ का 2021 में हाईएस्ट रेवेन्यू यहाँ पर नहीं बोल सकते, यहाँ पर देखिए 2019 में 1303 करोड़ का हाईएस्ट रेवेन्यू आया है, बट देखिए यहाँ पर थोड़ा सा डीप हुआ, पर फिर से कंपनी देखिए पटरी में आते हुए नजर आ रहा है। नेट प्रॉफिट देखिए 20 करोड़ का था 2020 में, अब बढ़ के देखिए 2021 में एक सौ अट्ठासी करोड़ का हो गया है। नेक्स्ट दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न 68.74% की होल्डिंग प्रमोटर रखते हैं, कोई भी शेयर इनका प्लेस होते हुए भी नजर नहीं आ रहा है। एफ आई आई देखिए तीन दशमलव दो परसेंट धमाकेदार खरीदारी कर दी है, यहाँ पर देखिए इन्होंने अपना होल्डिंग बढ़ा दिया है। डी आई आई देखिए एक दशमलव आठ पाँच परसेंट की होल्डिंग है। पब्लिक यहाँ पर छब्बीस दशमलव तीन नौ परसेंट की होल्डिंग रखते हुए नजर आते हैं। ये तो गया कंपनी का दोस्तों जो है नंबर्स और share holding pattern. Balance sheet को भी हम थोड़ा चेक कर लेंगे क्या हो रहा है बैलेंस शीट में। देखिए total reserve and surplus company का 787 करोड़ से 89 करोड़ का लॉन्ग टर्म का कर्जा है। शॉर्ट टर्म में देखिए कुछ भी कर्जा नजर नहीं आता है। कैश कितना है हाथ में देखिए 43 करोड़ का है। टोटल एसेट एक हज़ार दो सौ तिरासी करोड़ हो गया है। कंपनी अच्छा है दोस्तों, रिजल्ट भी बढ़िया दिखाया है। अब बिल्कुल इस कंपनी को अपने रडार में रख के इसमें दोस्तों जो है और भी रिसर्च करके और भी स्टडी करके इसमें जो भी डिसीजन आप ले सकते हैं। बाकी दोस्तों कंप्लीट खुद का डिसीजन होने वाला है। आज के लिए इतना था। वीडियो और अच्छा लगा तो एक लाइक कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे। जय हिंद।